Hello guys, welcome back to my channel. तो आज फिर से आ चुके हैं एक हलवाई की और रेसिपी के साथ। तो बहुत स्पेशल और बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, जिसके लिए बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर ने कमेंट किया था कि जो सोन पापड़ी होती है या फिर बतीसा या फिर सोन पापड़ी बहुत सारे तरीके से बनाई जाती है, अलग-अलग तरीके से, लेकिन जो होममेड होता है, होममेड बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होता है और बहुत अच्छा भी होता है। तो वही रेसिपी मैं आज आप सभी को बताने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस रेसिपी के लिए सबसे पहले हमें एक कढ़ाई चाहिए जिसमें हमें बेसन को भूनना है। मतलब आप सभी को पता होगा कि सोन पापड़ी या फिर पतीसा जो होता है उसमें बेसन डाला हो जाता है और बेसन से ही बनाया जाता है। वैसे चीनी की क्वांटिटी सबसे ज़्यादा होती है, लेकिन बेसन भून के डाला जाता है। तो इस तरह से सबसे पहले आपको एक कप से थोड़ा सा कम घी लेना है। मतलब कि अगर ग्राम में बताऊं तो ये 200 ग्राम है, कप से बताऊं तो एक कप से थोड़ा सा कम है। और उसके बाद थोड़ा सा जब घी गर्म हो जाए तो हमें इसके अंदर बेसन डालना है। तो बेसन इसके अंदर 200 ग्राम डाला है। अभी इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा हमें मैदा भी मिक्स करना है। मैदे से क्या होगा, थोड़ी सी बाइंडिंग मिलती है इसको और बहुत अच्छा टेक्सचर आता है और बहुत ज़्यादा जो कलर है वो डार्क नहीं होता हमारी सोन पापड़ी का या फिर पतीसे का। तो हमें थोड़ा सा यानी कि 50 ग्राम के करीब मैदा इसमें मिक्स कर देना है। 200 ग्राम बेसन डाला था और 50 ग्राम हमने डाला था इसमें मैदा, मतलब 250 ग्राम दोनों चीज़ें हमने डाल मिक्स करके यूज़ किया है। आप चाहो तो ओनली बेसन से ही भी बना सकते हो, अगर आपके पास मैदा नहीं है तो आप मैदा स्किप कर सकते हो। अच्छी तरीके से ऐसे ऐसे इसी तरीके से भूनना है। घी की क्वांटिटी है जो आपको देखने में थोड़ी ज़्यादा लग रही होगी, लेकिन घी इस रेसिपी में ज़्यादा ही चाहिए होता है। देसी घी में बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन मैं यहाँ पे जो नॉर्मल डालडा घी होता है वो मैं यूज़ कर रहा हूँ। थोड़ी देर तक हमें ऐसे भूनना है, मतलब तीन से चार मिनट तक ऐसे भूनेंगे तो ये बिल्कुल ऐसे भून के रेडी हो जाएगा। हल्का सा ब्राउन होने लग जाएगा। जब हल्का सा ब्राउन हो जाए, ऐसे बबल्स आ जाए इसमें काफ़ी ज़्यादा, तो इसका मतलब है ये बिल्कुल अच्छे से भुन चुका है। थोड़ा सा ब्राउन हो जाना चाहिए बेसन। अभी ये पता नहीं कैमरे में दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन ब्राउन हो चुका है ये। ब्राउन होने के बाद गैस को करेंगे बंद और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम चाशनी रेडी करेंगे। मेन इंग्रेडिएंट जो है वो है यहाँ पे चीनी, क्योंकि हमें चाशनी से ही सोन पापड़ी बनानी होती है। तो सबसे पहले एक कप पानी डाला है इसमें। एम एल में बताऊं तो ये 250 एम एल पानी डाला है और उसका डबल हम यूज़ करेंगे चीनी, मतलब कि दो कप चीनी डाला है। अगर ग्राम में बताऊं तो ये हाफ के जी है, मतलब कि 500 ग्राम है। अब हमें अच्छे तरीके से इसे मिक्स करना है और उबालने के लिए इसे छोड़ देना है। मतलब बीच-बीच में आप इसे चलाते भी रहें, ना तो ये जो चीनी है ये तले में चिपक सकता है और ये ब्राउन हो सकता है। तो हमें ब्राउन नहीं करना, इसे बहुत अच्छे तरीके से गाढ़ा करना है, थिक करना है। मेन जो है जो सोन पापड़ी वो चीनी से ही बनती है, तो इसीलिए चीनी का बहुत ज़्यादा ध्यान देना ज़रूरी है। और इससे क्या होता है, चीनी कभी-कभी अच्छे से हम नहीं बना पाते तो हमारी जो चीनी है वो ख़राब भी हो जाती है कभी-कभी सोन पापड़ी।
तो ये देखिए, एक मैंने पैन या फिर कोई भी परात या कोई भी थाली वगैरह टाइप का बड़ा सा बर्तन लेना है, उसमें ऐसे ऑयल से ग्रीस करना है ताकि जब हमारी चाशनी बन जाए तो हम उसी में इसको ठंडा कर सकें थोड़ी देर के लिए। और उसके बाद जब चाशनी बिल्कुल अच्छे से उबल जाए तो इसमें हमें हाफ़ टी स्पून या फिर वन टीस्पून इसके अंदर लेमन जूस डाल देना है। लेमन जूस अगर आपके पास नहीं है तो कोई भी खट्टा चीज़ डाल सकते हो, जैसे कि इसमें साइट्रिक भी डाला जा सकता है, सतनींबू हलवाई डालते हैं। तो आप लेमन जूस तो बहुत ईजिली तरीके से मिल जाएगा। तो नींबू का रस एक चम्मच डालने से ये जो चाशनी है ये क्रिस्टलाइज नहीं होगी, तो इसलिए इसमें डाला जाता है। तो एक चम्मच नींबू डालने के बाद अच्छे से इसे उबलने देना है और ऐसे एक कटोरी में पानी लेना है। जब उबलते हुए तीन से चार मिनट हो जाए तब इसे थोड़ा सा ऐसे चेक करना है, जब बिल्कुल गाढ़ा हो जाए तो थोड़ी सी चाशनी ऐसे निकालना है और ये जो हमने पानी लिया है ना बाउल में, इसमें थोड़ी सी चाशनी को ऐसे डालना है। ये देखिए, इसमें चाशनी डालने के बाद और ये जो चाशनी है इसके नीचे जाके जम जाएगी, मतलब बहुत जल्दी सेट हो जाएगी, तो उसे निकाल के ऐसे चेक करना है। ये देखिए, जो चाशनी है सेट होनी चाहिए, मतलब एकदम टाइट होनी चाहिए, कड़क होनी चाहिए, लेकिन ये अभी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं इसको खींच रहा हूँ तो खींच रहा है ये। इसको बिल्कुल कड़ाके की होने चाहिए, मतलब एकदम कड़क से टूटना चाहिए जब इसको हम तोड़े तो। ये देखिए, अब करीब दो से तीन मिनट के बाद हम फिर से चेक करेंगे इसी तरीके से। ऐसे थोड़ा सा दो तीन मिनट और उबाला है इसको, हाथ से हम लोग ऐसे चेक कर लेते हैं। वैसे तो मैं आपको पानी से इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपका हाथ जले ना। ये इस तरीके से मैंने नाइफ में थोड़ा सा लिया और इसको ऐसे थोड़ा सा खींच के चेक किया। अगर आपको पानी में चेक करना हो तो ऐसे पानी में दो तीन ड्रॉप आपको डाल देना है और उसके बाद इसे निकालना है और इसे तोड़ के देखना है। आपको इसे बिल्कुल कड़क की तरह, जैसे हम बताशे वगैरह तोड़ते हैं ना इसके जब चाशनी के बनाते हैं, तो वो बिल्कुल ऐसे कड़क से टूटने की आवाज़ आनी चाहिए। ऐसे ये देखिए, तो ऐसे जब टूट रहा है तो इसका मतलब बिल्कुल रेडी है चाशनी। अब इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे food colour. Food colour yellow food colour का यूज़ किया है क्योंकि जो सोन पापड़ी होती है ना वो येलो कलर की होती है। अब इसे फटाफट से एक पैन में हमें डाल देना है, पैन में या फिर परात में या किसी भी बड़े से बर्तन में डाल देना है। इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो के नीचे लाल रंग के बटन को दबा के सब्सक्राइब करें और घंटी को भी दबा के ऑल पे क्लिक कर दे ताकि आप सभी को हमारी वीडियोस डेली मिलती रहे और ये बिल्कुल फ्री है। अच्छा, हमें इसे बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना, सिर्फ दो मिनट ही छोड़ा इसको ठंडा होने के लिए। दो मिनट के बाद ऐसे हल्का सा फोल्ड करना स्टार्ट करना है आपको। ये देखिए साइड से ऑयल नीचे हमने लगा दिया था, इस वजह से चाशनी जो है वो नीचे चिपकेगी नहीं इसके। अब इसे ऐसे धीरे धीरे फोल्ड करना स्टार्ट करना है। ये देखिए, ऐसे हाथ से बहुत ज़्यादा गर्म होगी चाशनी, हाथ जल सकते हैं, इस वजह से आप ग्लव्स वगैरह पहन के कर सकते हो। ये देखिए, अब मैंने एक कोई भी बड़ा सा परात या बड़ा सा ढक्कन वगैरह कोई भी, ये हमारे जो हलवाई वाला पतीले का ढक्कन होता है ना, वो वाला लिया है। तो इसी के ऊपर हमने जो बेसन भून के रखा है वो हम डाल देंगे। और ये जो चाशनी हमारे पास है ये क्रिस्टलाइज तो होगी नहीं बिल्कुल भी, इसे हमें ऐसे ही खींच खींच के ऐसे चारों तरफ से बिल्कुल बड़ा करना है और इसे ऐसे रेशेदार करना है इसको बड़ा करते हुए। तो ये देखिए, अब हमें क्या करना है, इसमें ऐसे डालना है और इसमें बीच में ऐसे जगह बनाना है और इसको ऐसे इस तरीके से फोल्ड करते जाना है। ये देखिए, ऐसे खींचना है थोड़ा सा, फिर से ऐसे फोल्ड करना है। ये देखिए, अभी दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ऐसे फोल्ड करना है और फिर से ऐसे फटाफट ये प्रोसेस करना है। और बेसन तो ठंडा है, लेकिन जो चाशनी है वो बहुत ज़्यादा गर्म है और बहुत गर्म होने की वजह से हाथ से करना ये प्रोसेस जल्दी मुश्किल होता है, मतलब कि आसानी से नहीं होगा ये। और जब हलवाई के हम शॉप पे बनाते हैं या फिर फैक्ट्री में बनाते हैं तो वहाँ पे प्रॉपरली पूरा सेटअप होता है, इस वजह से वहाँ पे बहुत ईजिली तरीके से बन जाता है। लेकिन घर पे थोड़ा सा मुश्किल होता है। आप इसकी जगह पे क्या कर सकते हो, कोई भी चीज़ आप लोहे का सरिया वगैरह आप ले सकते हो या फिर कोई भी आप कोई भी मतलब ऐसा कोई नुकीला सा चीज़ ले सकते हो जिससे आप इसे खींच सकें इस तरीके से। लेकिन हाथ से ज़्यादा बेटर रहेगा, इस वजह से इसे हाथ से खींच रहे हैं तो हाथ से खींचना ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब इसे हमें ऐसे खींच खींच के लगातार इसको फोल्ड करते जाना है, लगातार इसमें बेसन जो है वो लगाते जाना है। ये जो बेसन का बैटर है इसे ऐसे लगाते जाना है फटाफट। सारा जो बेसन और घी है इसके अंदर वो सारा इसी में अब्जॉर्ब करवा देना है और लगातार इसको खींचते रहना है जब तक कि ये खींचता है। मतलब जितना भी पतला बिल्कुल बारीक जितना आपको चाहिए उतना ज़्यादा खींचेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा आपका ज़्यादा जोर लगेगा इसमें खींचने में। और ये जहाँ से ज़्यादा मोटा दिखाई दे रहा हो, मतलब जहाँ से थोड़ा सा ज़्यादा मोटा दिखाई दे रहा हो, जहाँ से ऐसा लग रहा हो कि कम खींचा है, वहाँ से आप थोड़ा ज़्यादा अच्छे से खींच सकते हो। देखिए इस तरीके से, ये देखिए ऐसे वहाँ से आप अच्छे से खींच सकते हो। अब इसको तोड़ना नहीं है बिल्कुल भी, इसे ऐसे गोल गोल ही खींचते रहना है। ये देखिए इस तरीके से। तो हलवाई ये तो बहुत आसानी से बनाते हैं, लेकिन जब फैक्ट्री में फुल सेटअप होता है तब इसे आसानी से बनाना पॉसिबल है। लेकिन घर पे जब हम बनाते हैं ना तो ये इसी तरीके से बनाना पड़ता है और घर पे प्रॉपर सेटअप नहीं होता। और जब फैक्ट्री में बनाते हैं तो वहाँ पे एक कुंडी जैसी लगी होती है, उसी के ऊपर लगे होते हैं, उसको खींचना होता है और वहाँ पे मशीनें भी होती हैं, तो बहुत काम आसान हो जाता है। और अगर घर पे बनाना है तो फिर इसी प्रोसेस से बनेगा। ये देखिए, इसे साइड में जहाँ जहाँ मोटा लग रहा है इसको देखने में, वहाँ से थोड़ा और ज़्यादा अच्छे से खींच रहे हैं। जब तक ये हल्का हल्का गर्म है तब तक इसे खींचते रहना है। मतलब जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा ये उसके बाद नहीं खींचेगा। उसके बाद यहाँ पे इसको अच्छे तरीके से तोड़ दिया है। अब इसके जो सारे रेशे हैं, सारे जो इसके बाल बाल जैसे दिखाई दे रहे हैं ना, वो सारे अलग अलग हमें करना है। लेकिन आप चाहो तो ऐसे भी ट्रे में इसको बर्फ़ी की तरह सेट कर सकते हो। आप चाहो तो इसे बिल्कुल अलग अलग फैक्ट्री में तो जब इसको सेट करते हैं तो इसको बिल्कुल डायरेक्टली ऐसे ही सेट कर दिया जाता है ताकि ऐसे लंबे लंबे ही दिखाई दे।
लेकिन यहाँ पे हम इसको थोड़ा सा ऐसे फैला के सेट करेंगे। ये देखिए, एक हमारे पास ट्रे है जिसमें इलायची का दाना डाला है। ये जो बड़ी इलायची होती है ना, ब्लैक कार्डमम, तो उसी इलायची का दाना है और थोड़ा सा बादाम इसके नीचे ऐसे छिड़क दिया है। बादाम, पिस्ता वगैरह जो भी आपको डालना चाहे, जो भी आप इसमें डालना चाहे वो आप इसके ऊपर डाल सकते हैं। नीचे के साइड में हमने लगा दिया है ताकि बिल्कुल इसके ऊपर चिपक जाए और ऐसे इसको फैला के, मतलब इसको ऐसे खोल खोल के, ऐसे मतलब जहाँ पे ज़्यादा आपको मोटा लगे उसको अच्छे तरीके से खोल दें और उसके बाद ऐसे ट्रे में सेट कर देना है। सेट भी कैसे करना है वो भी बहुत ईजी है। अभी हम थोड़ी देर में ही इसको कट भी कर लेंगे पीसेस में, मतलब इसे हमें बहुत ज़्यादा टाइम के लिए रखना भी नहीं होता है, रखना तो है ही नहीं बहुत ज़्यादा टाइम के लिए, बिल्कुल भी टाइम के लिए नहीं रखना। बस इसे सेट करना है और इसके ऊपर पूरा अच्छे से फैलाने के बाद ऐसे इसको दबाते जाना है, ऊपर से ऊपर से अच्छे से प्रेस कर देना है, तभी इसके जो पीसेस हैं वो बिल्कुल अच्छे तरीके से कटेंगे। ऊपर से मैंने एक प्लेट लिया है और प्लेट से इसको ऐसे दबा दबा के सेट कर रहे हैं। ये देखिए, तो इस तरीके से बहुत आसानी से सेट हो जाता है और इसे हमें कट करने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, बस थोड़ी देर के बाद ऐसे थोड़ा सा बेलन ऐसे चलाने के बाद, ये देखिए बेलन से थोड़ा सा ऐसे दबा रहे हैं ताकि बिल्कुल अच्छे से टाइट हो जाए, ताकि पीसेस जो है जब हम कट करें पीसेस को तो वो बिखरे ना। तो इस तरीके से जब ऐसे सेट हो जाए तब हमें इसे कट करना है। और पीसेस तो आप किसी भी टाइप से, किसी भी शेप में आप इसे काटना चाहे काट सकते हैं, लेकिन बी केयरफुल, बहुत आराम से इसको काटें ताकि ये बिल्कुल भी बिखरे ना और बिल्कुल परफेक्ट कटे। वहाँ पे जब फैक्ट्री में बनाते हैं तो वहाँ पे इसके लिए स्केल वगैरह होता है काटने के लिए, और वहाँ पे काटने के लिए बहुत सारी चीज़ें भी होती हैं, बस एक ही बार में फटाफट से इसको प्रेस करते हैं तो वो कट जाता है बहुत आसानी से। तो इसे घर पे थोड़ा सा काटना मुश्किल हो रहा है क्योंकि घर के नाइफ से या फिर थोड़ा सा घर पे बनाने में थोड़ी सी मुश्किल होती है, लेकिन फैक्ट्री में बहुत जल्दी बन जाती है ये। तो इस तरीके से हमें ऐसे काट लेने हैं, जैसे भी पीसेस आपको पसंद हो, छोटे बड़े जो भी साइज़ के आप बनाना चाहे वैसे आप इसे बना सकते हैं और ऐसे काट सकते हैं। ये देखिए, तो कट के ये बिल्कुल रेडी है। अभी इसके पीसेस निकालते हैं। पहले मैं ये साइड वाला काट के निकाल देता हूँ, उसके बाद इसके पीसेस हम निकाल के चेक करेंगे और इसको मैं तोड़ के भी दिखाऊंगा आपको कि कैसा बना है। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से, और नीचे की तरफ यहाँ पे बादाम इलायची वगैरह जो हमने डाला था वो इसके ऊपर अच्छे से चिपक चुका है। ये देखिए, तो इस तरीके से सारे पीसेस जो है वो कट चुके हैं। अब हमें निकाल लेना है सभी पीसेस को बहुत आसानी से और बहुत आराम से निकल जाएगा। मतलब इसे ऐसे उठाने की कोशिश करेंगे तो बहुत ज़्यादा तो ये टूट भी सकता है, लेकिन अभी सॉफ्ट है, थोड़ी देर के बाद बिल्कुल नहीं टूटेगा ये और बिल्कुल परफेक्ट पीसेस जो है वो निकल रहे हैं, आप देख ही सकते हैं। तो किसी भी प्लेट में, किसी भी ट्रे में इसको आप ऐसी बॉक्स में बना के रख सकते हैं और ये आप इज़िली एक महीने तक खा सकते हैं। इसको फ्रिज में नहीं रखना, बस इसको ऐसे ही आप रख सकते हैं। एक महीने तक बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होगा। और ये खाने में मार्केट वाले पतीसे से या फिर सोन पापड़ी से भी ज़्यादा टेस्टी है, क्योंकि इसे हमने घर पे बनाया है और बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से बनाया है, तो इस वजह से ज़्यादा टेस्टी होगा ये। तो ये देखिए बहुत ही परफेक्ट, तोड़ने में कितना अच्छा लग रहा है और इसके हर एक जो बाल जैसे हैं वो बिल्कुल दिखाई दे रहा है। ये देखिए, तो ये इस तरीके से बहुत आसानी से आप भी रेडी कर पाएंगे। अगर आप रेडी करना चाहते हैं इसे आसानी से बना सकते हैं, बस थोड़ी सी मेहनत लगेगी।
उसके बाद ये वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर ऑन कर ले ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.
दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला जो बटन है उसको जरूर दबा लें ताकि आपको हमारी आने वाली हलवाई वाली जो वीडियोस है वो आप सभी को मिलती रहे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।